Moped के दीवानों के लिए आज मेरे पास एक बड़ी ही कमाल की खबर है, जहां टीवीएस अपनी Electric Moped को लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। जैसे कि इसी साल फरवरी में काइनेटिक ई लूना को लॉन्च किया गया था, जहां इस Electric Moped को ग्रामीण एरिया के हिसाब से तैयार किया गया है, जिसमें 2 किलोवाट आवर का Battery Pack मिलता है, जो सिंगल चार्ज पर 110 किलोमीटर की Range देती है। वहीं इसकी शुरुआती एक्स शोरूम कीमत सत्तर हजार रुपए रखी गई है। ऐसे में अब इस सेगमेंट में टीवीएस मोटर भी अपने व्हीकल की एंट्री करने वाली है, जहां कंपनी ने अपने मोपेड सेक्शन के लिए दो नए व्हीकल्स को ट्रेडमार्क करवाया है, जिसमें TVS XL EV और E XL शामिल है। यहां पर आपको बता दूं कि टीवीएस की मोपेड XL 100 भारतीय बाजार में काफी लोकप्रिय है, जहां मोपेड सेगमेंट में ये अकेला ऐसा मॉडल है जो सालों से चल रहा है और यही वजह है कि कंपनी अब इस मोपेड के लिए इलेक्ट्रिक मॉडल को लाने की तैयारी कर रही है और लॉन्च होने के बाद ये Electric Moped काइनेटिक ग्रीन की इलेक्ट्रिक लूना को टक्कर देगी। हालांकि फिलहाल टीवीएस के पास इस समय इलेक्ट्रिक सेगमेंट में एकमात्र मॉडल आई क्यूब ही है, जिस पर इस महीने 41,000 रुपीस का डिस्काउंट भी चल रहा है। वहीं बात करें TVS XL Electric Moped के बारे में, तो TVS XL Electric Moped में फ्रेम, गोल headlight, split seat, tubular grab rail और स्ट्रक्चर मौजूदा XL 100 के समान ही दिया जा सकता है। इसके अलावा इसमें सस्पेंशन के लिए कंपनी इसके फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क्स और रियर में डुअल स्प्रिंग्स दे सकती है। वहीं ब्रेकिंग हार्डवेयर में स्पोक व्हील्स पर फ्रंट और रियर में ड्रम ब्रेक्स दिए जा सकते हैं। हालांकि अभी तक इनके नाम के अलावा दूसरी कोई डिटेल सामने नहीं आई है और उम्मीद है कि ट्रेडमार्क होने के बाद इनसे जुड़ी दूसरी डिटेल्स भी कंपनी जल्दी ही सामने रखेगी। बात करो इसमें मिलने वाली Battery Pack की, तो TVS XL EV को सेंट्रली माउंटेड Battery Pack और उसके बाद बेल्ट सेटअप से लेस किया जा सकता है। वहीं इसमें काइनेटिक लूना की तरह ही 2 किलोवाट आवर Battery Pack मिलने की संभावना है, जो 50 किलोमीटर पर आवर की Top Speed से दौड़ सकती है और सिंगल चार्ज पर इसकी Range 110 किलोमीटर तक रहेगी, जैसे कि काइनेटिक लूना ईवी में भी Range मिलती है। वहीं हाल फिलहाल मिलने वाली एक्सेल की तरह इसे भी अधिक वजन ले जाने के हिसाब से मजबूत बनाया जाएगा। रही बात इसकी कीमत की, तो हो सकता है कि कंपनी इसकी कीमत 50 से सत्तर हजार रुपए के बीच में रख सकती है। तो गाइज ये थी आने वाली टीवीएस की मोपेड XL EV के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good day.